आज की इस वीडियो में हम जानेंगे milk product name, यानि की दूर से बने पधार्तों के नाम, दूर से बने सभी पधार्तों के नाम हिंदी और इंग्लिस में, ये है चाय, चाय को इंग्लिस में टी वोला जाता है नेक्स्ट है कॉफी, कॉफी को इंग्लिस में भी कॉफी बोलते हैं ये है दूद, दूद को इंग्लिस में milk बोलते हैं ये है चाच, चाच को इंग्लिस में butter milk बोला जाता है ये है मक्खन, मक्खन को इंग्लिस में butter बोलते हैं नेक्स्ट है पनीर पनीर को इंगलिस में cottage cheese बोला जाता है ये है चावल की खीर इसे इंगलिस में rice pudding बोला जाता है इसके अलावा दूद से साबू दाने की खीर भी बनती है तो उसे इंगलिस में बोल देंगे सेगो पूडिंग नेक्स्ट है लसी लसी को इंगलिस में churn curd बोलते है नेक्स्ट है दही दही को इंगलिस में curd या yogurt बोला जाता है नेक्स्ट है गाडा दूद गाडा दूद को इंगलिस में condensed milk बोला जाता है नेक्स्ट है मिल्क सेख इसे इंगलिस में मिल्क सेख ही बोला जाता है नेक्स्ट है रबडी रबडी को इंगलिस में पोटेज बोलते है ये है रायता रायता को इंगलिस में मिक्स्ट कर्ड बोलते है ये है ठंडाई ठंडाई को इंगलिस में भी ठंडाई बोलते हैं यह है घी घी को इंगलिस में क्लेरिफियड बटर बोला जाता है नेक्स्ट है मलाई मलाई को इंगलिस में क्रीम बोलते हैं यह है कुलफी कुलफी को इंगलिस में भी कुलफी बोलते हैं नेक्स्ट है तोड या दूद का पानी जिसे इंग्लिस में बिहे बोला जाता है ये है चीज चीज को इंग्लिस में भी चीज बोलते हैं यह है संपूर्ण दूद जिसे इंगलिस में बोलते हैं फुल क्रीम मिल्क या वहूल मिल्क ऐसा दूद जिसमें से मलाई नहीं निकाली गई हो आईस क्रीम, आईस क्रीम को इंगलिस में भी आईस क्रीम बोलते हैं ये है दूद पाउडर, जिसे इंगलिस में बोलते हैं मिल्क पाउडर ये है खटी मलाई, जिसे इंगलिस में बोलते हैं सौर क्रीम Next is cold coffee इसे English में बोलते हैं cold coffee ये है खोया या माबा जिसे English में भी खोया या माबा बोला जाता है Next is hot chocolate इसे English में भी hot chocolate बोला जाता है ये है मलाई रहित दूद जिसे English में बोलते हैं skimmed milk ऐसा दूद जिसमें से मलाई निकाल ली गई हो ये है माबे का केक जिसे English में बोलते हैं माबा केक ये है गाजर का हलबा जिसे English में बोलते हैं carrot pudding इसके अलाबा और भी हलबे बनते हैं जैसे लोकी का हलबा तो उसे English में बोलेंगे water guard pudding ये है मिठाईया जिने English में बोलते हैं sweets दूद से कई प्रकार की मिठाई बनती हैं जैसे गुलाब जामुन, रस्कुला, बरफी, रबडी, पेडा, चमचम और भी कई प्रकार की मिठाई बनती हैं वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, सियर करें और चैनल को सस्क्राइब करें